तो एग्जाम टाइम पे ना हर बच्चों को एक ना माइंड में टेंशन होता है। टेंशन दो तरीके के बच्चों को होता है, एक जिसने थोड़ा कम पढ़ा है और एक जिसने बहुत ज़्यादा पढ़ा है। जिसने कुछ भी नहीं पढ़ा उसको कोई भी टेंशन नहीं होगा, रीज़न उसे पता ही नहीं पेपर कैसा आ रहा है नहीं आ रहा है। तो आपको एग्जाम जो है ना, सबसे पहली बात आप ये चीज़, एक तो आप बिलीव करो खुद के ऊपर, सेल्फ के ऊपर, कि भैया जो हम प्रैक्टिस करके जा रहे हैं वो बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर रहे हैं और सारी चीज़ों को ध्यान से कर रहे हैं। अब एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम में हर चीज़ें होती रहती है, मुश्किल पेपर भी आ सकता है, आसान पेपर भी आ सकता है। तो मुश्किल आ जाए आसान आ जाए तो एक पेपर की वजह से हमारे लाइफ नहीं रुकने वाली, पहली बात तो लाइफ तो कंटिन्यू चलती रहेगी। हाँ, लेकिन हमें ऐसा भी नहीं है कि ये सोच ले कि हमारी लाइफ तो रुकेगी नहीं तो छोड़ दो, चलेगी तब भी लाइफ, पढ़ना ही नहीं है। आपको पढ़ना है और उसके हिसाब से आगे लेके चलना है। एग्जाम का पहला फंडा होता है कि एग्जाम के क्वेश्चंस को आप केयरफुली क्या करो, स्टडी करो। केयरफुली आप उसके क्वेश्चन को स्टडी करिए। स्टडी करके आप एटलीस्ट सभी क्वेश्चन को स्टार्ट करिए। और जब कभी भी क्वेश्चंस पेपर आपको टफ लगता है, टफ आ जाता है, तो आपके पास समय ज़्यादा हो जाता है। रीज़न उसके पीछे होता है कि आपको क्वेश्चन आ नहीं रहे होते और आप सोचते हैं पेपर में क्या करें। उस टाइम पे आप सारे क्वेश्चंस करें, जितना पॉइंट आता है आप अच्छे से फॉर्मेट बनाएं। जैसे बैलेंस शीट का फॉर्मेट है, बहुत अच्छे से आप फॉर्मेट बनाइए, सारी चीजें इतने अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट करिए आप एग्जाम में कि आपको हर एक क्वेश्चन में अगर थोड़े थोड़े भी मार्क्स मिले तो आप वहां पे जहां पे एक उम्मीद है कि हम पास नहीं हो पाएंगे वहां पे पास हो जाएंगे डेफिनेटली। लेकिन सारे क्वेश्चंस को अच्छे से अटेम्प्ट करना है, होप छोड़ने का कोई मतलब नहीं बनता। अगर आपने छोड़ा यार पेपर टफ आ गया, ये करा था, एग्जाम के अंदर ज्यादा से ज्यादा हमारे दिमाग पे क्या रहता है, चार ने बोल दिया ना कि एग्जाम हमारा टफ आ गया, तो हमारा दिमाग कहता है टफ ही था, पेपर टफ आ गया, हम ये क्या करते हैं मान लेते हैं एक तरीके से परसेप्शन टफ था। दूसरी चीज, आपको ये नहीं देखना कि क्वेश्चंस कितना मुश्किल है, आपको बस क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। अगर फाइनल अकाउंट है तो डेफिनेटली फाइनल अकाउंट आएगा, हो सकता है दो एडजस्टमेंट ऐसा आ जाए जो पहले कभी नहीं देखा है। फॉर्मेटिंग तो कर ही सकते हो और फॉर्मेटिंग तो अच्छे से ही करना है। आपका शेयर फॉरफीचर का मुश्किल क्वेश्चन आ जाए, शेयर एप्लीकेशन बैंक रिसीव वाली तो करोगे ही ना, वो कौन सा मुश्किल आ जाएगा, वो स्टार्टिंग करोगे। रिकंस्ट्रक्शन का आ गया तो जितनी चीजें आपको आती है उतनी चीजों को आप अच्छे से रिप्रेजेंट करोगे तो sol के अंदर आप पास हो सकते हो। लेकिन अगर आपने देखा यार बच्चों का कहना क्या है, मान लेते हैं कि स्टार्टिंग के बोला फाइनल अकाउंट का एक क्वेश्चन आएगा, आपने तैयारी करा, फाइनल अकाउंट मान लो नहीं आया, उसकी जगह पे मान लेते हैं थ्योरी दे दिया, मान लो एक पल के लिए क्या आ गया, थ्योरी आ गया। अब बच्चों का कहना है यार फाइनल अकाउंट में इतना टाइम लगा है लेकिन फाइनल अकाउंट नहीं आया, लेकिन अदर थिंग भी तो देखो आपका रिकंस्ट्रक्शन आया, अदर थिंग भी तो देखो आपका कैश फ्लो आया, फाइनल अकाउंट नहीं आया तो क्या हुआ। तो जो चीजें आती है एग्जाम में उसको अच्छे से अटेम्प्ट करना है। अभी एग्जाम का टाइम है, सारे क्वेश्चंस को, बहुत सारे बच्चों का पेपर खराब हो सकता है अगर वो सिर्फ वीडियो देख के जाए।
वीडियो देखने के साथ साथ आपको नोटिंग भी करना है और बहुत अच्छे से प्रैक्टिस भी करना है। एक जो भी कराया आपने, चार पांच क्वेश्चन अच्छे से प्रैक्टिस करना है। और जब आप पूरा एंड ऑफ द डे होता है आपका, एंड ऑफ द डे के टाइम पे आपको क्या करना है, जो पूरे दिन में आपने अच्छे से पढ़ाई किया है उसका रिवाइज करना है। इस जो जॉब बच्चे कर रहे हैं वो जॉब से थोड़ी दिनों के लिए छुट्टी ले सकते हैं और फिर काम कर सकते हैं। आपके जॉब और स्टडी दोनों नहीं होता। मैं मैक्सिमम बच्चों को देखता हूँ रात को दो बजे तीन बजे पढ़ रहे होते हैं या दो या तीन बजे डाउट भेज रहे होते हैं कि वो सोचते हैं कि यार ये कैसे होगा। तो जो स्टूडेंट दो या तीन बजे पूरे दिन का आप शेड्यूल बनाइए कि अच्छे से दिन में पढ़िए, एक टाइम टेबल आपका होना चाहिए, आपका थोड़ा रिलैक्स हो जाएगा mind. Time table, time table in the sense आपको कितने घंटे इस चैप्टर को देना है और जिस टाइम आप स्टडी करें ना उस चैप्टर को, उस टाइम पे सिर्फ उसी का स्टडी मटेरियल आपके पास होना चाहिए। अगर आपने कॉर्पोरेट अकाउंट का टाइम टेबल बनाया है कि मैं सुबह आठ से दस बजे तक मुझे कॉर्पोरेट अकाउंट पढ़ना है, तो आपको सोते टाइम पे ये चिंता होनी चाहिए कि मुझे सात बजे सुबह उठना है और सारी तैयारी करके आठ बजे मुझे कॉर्पोरेट अकाउंट की study start करनी है और दस बजे तक पढ़ना है। और आपके डेस्क पे, आपके टेबल पे, आप जहां पे भी बैठते हो वहां सिर्फ कॉर्पोरेट अकाउंट का सिलेबस होना चाहिए। और उसके बाद जो टेन्योर आपने बांटा है उसको, यानी एक पंक्चुअलिटी लेके आओगे तो आपका डेफिनेटली हो जाएगा। अगर लगता है कि यार कॉर्पोरेट अकाउंट का ज्यादा रह गया है तो उसके साथ आप आगे बढ़ के और, और टाइम उसके अंदर लगा सकते हो। डरने से कुछ भी नहीं होगा। आप अगर अभी होप छोड़ोगे यार बहुत टफ पेपर है यार अगली बार देख लेंगे, छोड़ देते हैं, कैसा होगा नहीं होगा, अगर ये सारे मन में ख्याल आ रहे हैं तो आप बहुत बड़े गलत पाथ पे चल रहे हो। सिंपल सा फंडा लेके चलो कि भैया पेपर होगा, पेपर देंगे, जितनी तैयारी करिए पूरी मेहनत के साथ, पूरी ईमानदारी के साथ पेपर लिख के आएंगे। नंबर देने वाला समझे देता है तब भी ठीक, नहीं देता तब भी ठीक, अपनी मेहनत के ऊपर बस आपको यकीन करना है, सिंपल सी बात है। तो फिर आप पेपर कर पाओगे। नहीं तो बहुत बच्चे क्या करते हैं, पूरी तैयारी करेंगे और लास्ट में एक ना माइंड के अंदर एक डर बैठ जाता है, यार कैसे देंगे नहीं देंगे, पेपर छोड़ देते हैं। उसका कोई फायदा नहीं है। आपका जब भी फायदा, जब तक फाइट नहीं करोगे तो आपको रिजल्ट मिलेगा ही नहीं। तो होपफुली आपको ये बातें समझ में आ रहा होगा। एग्जाम की तैयारी पूरी करो। और अच्छे कमेंट में पढ़ रहा था तो बहुत बच्चों का कहना है सर कॉर्पोरेट अकाउंट, इकोनॉमिक्स कोई छुट्टी नहीं है, ये नहीं है। तो मैं सिंपल सीधी बात बताऊं, जब पहले आपका पेपर हुआ था, जिन बच्चों का ई आर आया स्पेशली, तो आपने पहले मजे भी तो लिए हैं ना। आपने जब पेपर की तैयारी अच्छे से नहीं करी, आपने अगर वहां पे ध्यान नहीं दिया या आपने उस टाइम पे पढ़ाई नहीं करा, तो वो टाइम आपने एंजॉय किया था। तो किसी से आपने ये नहीं शिकायत की थी कि भैया मेरा कॉर्पोरेट का पेपर था, मैंने सोचा था अगली बार दूंगा और अभी मैं आराम कर रहा हूँ, किसी से तो नहीं बोला था। अब जब पेपर एक साथ आपका आ रहा है तो आप क्यों बोल रहे हो कि मेरा पेपर एक साथ आ रहा है? आपको उस सिचुएशन को टेकल खुद को आपको ही करना है।
आपको दस लोगों से बात करके या किसी से भी बता के कोई फायदा नहीं है, उस सिचुएशन को आपको ही टेक केयर करना है। भले ही सेंटर कितनी दूर पड़ा है, कितनी पास पड़ा है, मैटर नहीं करता। एक हमारे माइंड का परसेप्शन है, यार लगातार पेपर है तो एक पेपर खराब हो जाएगा, एक पेपर कैसे करेंगे, सब हो जाता है। पहले की मैं बात करूं, दिल्ली यूनिवर्सिटी का पेपर पता है कैसे होता था? पांच पेपर हुआ करते थे, संडे स्टार्ट होता था, फ्राइडे खत्म हो जाता था पेपर, बात खत्म, कोई छुट्टी नहीं, कोई कुछ नहीं, लगातार पेपर लिया करते थे। अब तो पेपर में बहुत ज्यादा गैप भी होने लगा है। तो आप समझिएगा इन सभी बातों को और फोकस करिए सिर्फ आप अपने स्टडी पे और अपने ट्रस्ट रखिए अपनी मेहनत के।